तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Affle India के बारे में। तो Affle India के स्टॉक में देखिए दोस्तों, अगर आप इन्वेस्टेड हैं या फिर फ्रेश इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आज का वीडियो दोस्तों आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट, काफ़ी इंटरेस्टिंग एंड काफ़ी इंफॉर्मेटिव होने वाला है। जहां पर दोस्तों आपको कुछ मैं ऐसी अपडेट्स देने वाला हूं Affle India के रिगार्डिंग, जो यहां पर दोस्तों मैनेजमेंट ने अभी हाल ही में जो इनकी अर्निंग कॉल्स हुई थी उसमें यहाँ पर बताई है, वो आपके सामने रखने वाला हूँ, जिससे दोस्तों आपका कन्विक्शन यहाँ पर 100 टाइम्स नहीं दोस्तों, 200 टाइम्स नहीं, यहाँ पर मल्टीपल टाइम्स आपका कन्विक्शन यहाँ पर डेवलप होने वाला है, जिससे कि दोस्तों आप यहाँ पर इस बिजनेस को डेफिनेटली आराम से होल्ड कर पाएंगे। देखिए दोस्तों, इन्वेस्टिंग होता क्या है? इन्वेस्टिंग दोस्तों स्पेसिफिकली मैं बात करूँ तो होता है होता है दोस्तों प्रोबेबिलिटी। फ्यूचर में क्या प्रोबेबिलिटी है कि आप जिस बिजनेस में इन्वेस्ट कर रहे हैं वो कितना यहाँ से डेवलप हो सकता है। तो उसके कुछ पैरामीटर्स हैं जो हम देखते हैं, वो है दोस्तों फंडामेंटल्स, फाइनेंशियल्स एंड यहाँ पर बिजनेस मॉडल। तो सबसे दोस्तों मैं मानता हूँ इंपॉर्टेंट वो होता है बिजनेस मॉडल। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि किसी किसी कंपनी के आप देखिए फाइनेंशियल्स और फंडामेंटल्स इतने अच्छे नहीं होते, लेकिन अगर उसका बिजनेस मॉडल अच्छा होता है दोस्तों तो वो एक टर्न अराउंड स्टोरी साबित होती है। जी हाँ दोस्तों, आपको मैं कई एग्जांपल यहाँ पर दे सकता हूँ, लेकिन उस डिस्कशन में हम नहीं जाएंगे। इसलिए दोस्तों मैं आपको हमेशा बोलता हूँ कि बिजनेस मॉडल पर ध्यान दीजिए कि फ्यूचर क्या नजर आता है, क्या है इंडस्ट्री प्रोस्पेक्ट, क्या है दोस्तों अर्निंग विजिबिलिटी, क्या है ग्रोथ प्रोस्पेक्ट, जो आपके साथ मैं एम्फेसाइज करके हमेशा बताता हूँ। आपके साथ दोस्तों मैं बहुत ही कम देखा होगा आपने रेवेन्यू विजिबिलिटी, आपके साथ जो रेवेन्यू ग्रोथ है वो मैं शेयर करता हूँ, प्रॉफिट कितनी हो रही है साल क्वार्टर ऑन क्वार्टर ये मैं शेयर करता हूँ। हालांकि ये इंपॉर्टेंट है, लेकिन दोस्तों मेरे ख्याल से ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना इंपॉर्टेंट है कि बिजनेस यहाँ से कितना ग्रो कर सकता है, इंडस्ट्री कैसे ग्रो कर सकती है, मैनेजमेंट का थॉट प्रोसेस क्या है, क्या वो इंसाइट दे रहे हैं बिजनेस के लिए फ्यूचर को लेके, ये सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें मुझे लगती है। ऐसा नहीं है कि आपके साथ दोस्तों रोज़ मैं यहाँ पर बता रहा हूँ कि भैया देखिए रेवेन्यू बढ़ रहा है, रोज़ तो रेवेन्यू चेंज होगा नहीं, क्वार्टर ऑन क्वार्टर चेंज होगा, उसको एक बार देखिए, अगर अच्छा चल रहा है तो अच्छी बात है, ठीक है। तो फाइनेंशियल्स मैटर इतना नहीं करते, फंडामेंटल्स मैटर करते हैं ज़्यादा, बिजनेस मॉडल मैटर करता है। आर ओ सी, आर ओ ई ज़रूर ज़रूर देखिए दोस्तों, मैं नहीं कह रहा मत देखिए, ठीक है, रेवेन्यू देखिए, प्रॉफिटेबिलिटी देखिए, लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है, बिजनेस मॉडल की समझ। अगर बिजनेस मॉडल की समझ है दोस्तों, आप एक टाइम को अगर आप रिटर्न रेशोज को इग्नोर कर देंगे तब भी दोस्तों आप वहाँ पर फायदे में रह सकते हैं। लेकिन अगर आप सिर्फ रिटर्न रेशोज या आर ओ सी के बेसिस पे जाएंगे तो आप दोस्तों हो सकता है कि वहाँ पर धोखा खा जाए और लॉन्ग टर्म में दोस्तों जो इंडस्ट्री ही ग्रोथ नहीं करेगी तो रिटर्न रेशोज क्या अचार डालेंगे। तो आप भी समझ सकते हैं कि बिजनेस मॉडल सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि बिजनेस मॉडल कैसा है, क्या इंडस्ट्री यहाँ से ग्रो हो सकती है, क्या यहाँ पर बिजनेस ग्रो हो सकता है। तो आज के वीडियो में दोस्तों हम जानेंगे क्या यहाँ से बिजनेस इनका फ्यूचर में हमको ग्रोथ होता हुआ देखने को मिलेगा, जहाँ पर मैनेजमेंट ने दोस्तों कुछ ऐसे स्टेटमेंट दिए हैं जो आपको यहाँ पर मैं हमेशा बताता हूँ, आज भी बताऊंगा। तो चलिए वीडियो को जल्दी शुरू करते हैं और टेक्निकल चार्ट पर एक बार लौटेंगे और टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू से आपको बताऊंगा कि आपको कहाँ पर यहाँ पर बाइंग करनी चाहिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पर ऋषित पारिक का, जो आई थिंक यहाँ पर एक एनालिस्ट हैं नोमुरा के, तो उनका क्वेश्चन था इनके एक्विशंस के रिगार्डिंग, जो दोस्तों ऐप नेक्स्ट का इनका एक्विशन है, जो इनका डिस्कवर टेक का एक्विशन है, जो इनका बॉबल एआई में इन्वेस्टमेंट है, उसके रिगार्डिंग यहाँ पर इनसे इन्होंने पूछा कि when can we expect traction from this acquisition. तो बेसिकली ट्रैक्शन मतलब कि हमको यहाँ पर एक ज़बरदस्त रेवेन्यू कब आता हुआ देखने को मिलेगा। तो मिस्टर अनुज खन्ना सोहम का यहाँ पर जवाब क्या था, इन्होंने काफ़ी लंबा जवाब दिया, लेकिन मैं दोस्तों आपको समरी बिल्कुल लेमन लैंग्वेज में यहाँ पर समझाता हूँ। देखिए इन्होंने क्या बोला।
देखिए इनका एक्विजिशन का क्वेश्चन तो इन्होंने जवाब दिया, the acquisition, the question on acquisition and investment where Discover Tech is a small acquisition we did in January. तो जनवरी 2021 में दोस्तों ये एक्विजिशन हुआ है, तो रेवेन्यू यहाँ पर आता हुआ हमको देखने को मिलेगा, लेकिन थोड़ा सा हो सकता है एक दो क्वार्टर और लगें, तो उनका कहना है कि यहाँ पर आ सकता है रेवेन्यू अच्छी खासी यहाँ पर ग्रोथ हमको देखने को मिलेगी। बॉबल एआई की बात करें तो ये माइनॉरिटी इन्वेस्टमेंट है इनका, ये दोस्तों एक्विजिशन नहीं है, ये इन्वेस्टमेंट है। मान लीजिए किसी कंपनी में इन्होंने 10% स्टेक लिए हैं तो ये है दोस्तों इन्वेस्टमेंट। जैसे मान लीजिए इन्होंने थाउजेंड डॉलर्स यहाँ पर दोस्तों इन्वेस्टमेंट किए, तो इनका कहना है कि they have double down on Bobble AI in last quarter, मतलब कि जो इनका इन्वेस्टमेंट था दोस्तों यहाँ पर टू थाउजेंड डॉलर का हो चुका है, तो यहाँ पर भी अच्छा खासा इनको ट्रैक्शन आते हुए देखने को मिल रहा है। एंड देखिए हाल ही में इन्होंने जैम्प का एक्विजिशन किया, जो कि दोस्तों आने वाले अगले हाफ में या फिर आने वाले एफ आई ट्वेंटी टू के फर्स्ट या सेकंड क्वार्टर्स में आपको ज़बरदस्त यहाँ पर रेवेन्यू कंट्रीब्यूशन इसकी तरफ से भी देखने को मिलेगा, जहाँ पर ये दोस्तों लैटम कंट्रीज में ज़बरदस्त यहाँ पर एक लीडरशिप पोजीशन हासिल कर सकते हैं इस एक्विजिशन के थ्रू, ठीक है। ये आपको मैं कई बार बता चुका हूँ। एंड दोस्तों उनका क्या कहना है देखिए, thus these are our growth variants and I am extremely bullish about them. We expect to beat the industry average growth progressively and consistently with all of these investment and products which have already proven to generate revenue. तो यहाँ पर दोस्तों अनुज खन्ना सोहम जी जो है एक्सट्रीमली बुलिश हैं, जितने भी एक्विजिशंस हैं इन्होंने किए हैं उसको लेकर। और आपने देखा होगा दोस्तों मैनेजमेंट इतना एफिशिएंट है, आज तक जित-, जितने भी इन्होंने एक्विजिशंस किए हैं, बात कर ले, कर ले चाहे मीडिया स्मार्ट के, मीडिया स्मार्ट के रिगार्डिंग दोस्तों आपको मैं पिछले वीडियो में जो एफएल के रिगार्डिंग मैंने बताया था, आपको बताया था कि सीटीवी का जो पोटेंशियल है, कनेक्टेड टीवी का जो पोटेंशियल है बहुत ही इमेंस है। अगर आपने दोस्तों वो वीडियो नहीं देखा है तो इस वीडियो के बाद जाके आप देखिएगा, आई बटन में मैं लिंक दूंगा, आपको बहुत अच्छी नॉलेज वहां पर मिलेगी। तो मीडिया स्मार्ट की बात करें, एपनेक्स्ट की बात करें, डिस्कवर टेक की बात करें, जैम्प की बात करें, आपको ये सारे एक्विजिशंस आपको अच्छी खासे रेवेन्यू कंट्रीब्यूशन इनकी बैलेंस शीट में ऐड करते हुए फ्यूचर में दोस्तों नजर आएंगे। तो इस प्रकार का दोस्तों यहाँ पर ये एफिशिएंट, इस प्रकार की एफिशिएंसी है मैनेजमेंट की। तो ये हो गई दोस्तों एक चीज़। अगर हम दूसरी चीज़ की बात करें इसी के रिगार्डिंग, तो देखिए इनका और क्या कहना है। देखिए the summary point is that all, all our our investments are done in a carefully calibrated manner. They are done with a view not only for long term return but the turnaround within the financial year too. जैसे कि जस्ट मैंने आपको बताया, यहाँ पर जितने भी एक्विजिशंस हैं इनके एफिशिएंटली कैलिब्रेटेड मैनर में दोस्तों इन्होंने यहाँ पर एग्जीक्यूट किए हैं, जिसकी वजह से आपने देखा कंसिस्टेंट हमको यहाँ पर डिलीवरी जितने भी एक्विजिशंस हैं उनके थ्रू यहाँ पर देखने को मिली है। तो जैम्प का एक्विजिशन आपको यहाँ पर एक ज़बरदस्त दोस्तों जो इनका you know cost per converted user है उसमें भी एक ज़बरदस्त रेवेन्यू देखने को मिलेगा, क्योंकि जैम्प दोस्तों एक प्रोग्रामेटिक प्लेटफॉर्म सोल्यूशन है। इसके बारे में आपको मैं कई बार बता चुका हूँ। आई होप दोस्तों यहाँ पर आपने उ-, इसके बारे में भी आपको पता होगा ये किस तरीके से यहाँ पर कंट्रीब्यूट कर सकता है एफएल के लिए। अब यहाँ पर दोस्तों हम बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों की। चलिए मैं आपको बताता हूँ, काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों ये जानना आपके लिए। देखिए यहाँ पर दोस्तों आपको पता है, जैसे मैंने पिछले वीडियो में बात करी थी, जो इनका Affle two point O strategy है उसके तहत दोस्तों ये अगले 10 सालों की दोस्तों यहाँ पर स्ट्रेटेजी इन्होंने यहाँ पर एग्जीक्यूट ये जो है इन्होंने यहाँ पर बताई है कि कैसे ये ग्रो कर सकते हैं अगले आने वाले 10 सालों में। तो देखिए यहाँ पर मैं आपको पढ़ के बताऊंगा क्या कहना है इनका।
We have invested in these capabilities organically and are confident that these will see a massive shift in the direction of reaching out to more connected devices. CTV की जो हमने बात करी by launching into other emerging markets like Africa and LATAM and strengthening presence in our emerging markets in the next five years. तो जी हाँ दोस्तों, अगले पाँच सालों में इमर्जिंग मार्केट्स में आपको Affle India दोस्तों एक बहुत बड़ा प्लेयर बनता हुआ देखने को मिल सकता है, जहां पर दोस्तों ये कॉन्फिडेंट हैं एंड बुलिश हैं। अब देखिए यहाँ पर एक ज़रूरी चीज़ आपको बताना चाहूँगा दोस्तों जो बहुत इंपॉर्टेंट है। We will also try to see when we should enter China as this is all lined up towards the ten billion connected devices mark. तो जी हाँ दोस्तों, ये है इंपॉर्टेंट लाइन यहाँ पर स्टेटमेंट, जहां पर दोस्तों चाइना में भी ये एंटर कर सकते हैं और जहां पर ऑलरेडी दोस्तों यहाँ पर ये इसके बारे में डिस्कशन इनका ऑलरेडी लाइंड अप है। तो आपको आने वाले फ्यूचर में या क्वार्टर्स में हो सकता है दोस्तों एक बड़ी न्यूज़ आते हुए देखने को मिले कि चाइना में भी दोस्तों इन्होंने कुछ ना कुछ यहाँ पर डेवलपमेंट्स होते हुए हमको देखने को मिल सकते हैं towards the ten billion connected devices mark with the Affle 2.0 strategy, जिसके बारे में पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था। तो जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर देखिए चाइना में भी एंट्री लेने वाले हैं एंड टेन बिलियन का जो इनका कनेक्टेड डिवाइसेस का दोस्तों मार्क है ये डेफिनेटली ये रीच करेंगे। अब देखिए इनका क्या कहना है, a third party research number is quoted which is mentions that coming of six billion new connected devices by 2025। तो 2025 तक ये six billion new connected devices यहाँ पर रीच कर जाएंगे and my confidence is high and commitment is strong towards achieving the Affle 2.0 goal of reaching 10 billion devices over time. तो यहाँ पर दोस्तों कॉन्फिडेंट है मैनेजमेंट ये जो गोल है इसको रीच करने का 10 बिलियन डिवाइसेस ओवर टाइम। तो आप समझ सकते हो दोस्तों कितना यहाँ पर ज़बरदस्त कन्विक्शन यहाँ पर मैनेजमेंट का है, जहाँ पर वो सस्टेनेबल ग्रोथ गाइडेंस यहाँ पर दे रहे हैं और अगले पाँच साल में ये इमर्जिंग मार्केट्स में ग्रो करेंगे, साथ ही साथ चाइना में ये एंट्री लेने वाले हैं और साथ ही साथ 10 बिलियन कनेक्टेड डिवाइसेस दोस्तों ये over the period of time reach करने वाले हैं। तो ये दोस्तों एक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर निकल के सामने आती है। अब यहाँ पर दोस्तों ASM के रिगार्डिंग भी आपको मैं कुछ अपडेट देना चाहूँगा, जहाँ पर देखिए मैनेजमेंट से क्वेश्चन पूछा गया कि we have been talking with the exchanges regarding the ASM issue. तो यहाँ पर कपिल भूटानी जी का कहना है कि देखिए उन्होंने यहाँ पर कॉन्टैक्ट किया था एक्सचेंजेस को, but exchange does not discuss discuss ASM issues, they do provide full transparency on the ASM issue. Though we have reached out to exchanges, their automated system plugs out that 8 out of 10 parameters and works around with 8 to 10 parameters and works around with the, the with that parameters. We do not have full transparency of the AM issue, ASM issues from the exchanges. तो exchanges की तरफ से यहाँ पर कोई क्लैरिफिकेशन नहीं आया है, लेकिन दोस्तों आपको मैं पहले भी बता चुका हूँ कि टेंथ ऑफ अक्टूबर तक आपको दोस्तों यहाँ पर ASM list में आपको डेवलपमेंट्स होना चालू होते हुए देखने को मिल जाएंगे, जहां पर अभी ये फोर्थ स्टेज पे है, फिर ये थर्ड स्टेज पे आएगा अगले वीक, फिर सेकंड स्टेज पे आएगा, फिर फर्स्ट स्टेज पे आएगा और आपको ASM list से यहाँ पर दोस्तों बाहर निकलता हुआ देखने को मिलेगा एफएल एंड फिर से एक बार दोस्तों हमको यहाँ पर तेजी देखने को मिल सकती है। तो ये है दोस्तों ASM की अपडेट, जहां पर मैनेजमेंट से आ, क्या यहाँ पर चीज़ें सुनने में आ रही है वो मैंने आपको यहाँ पर बताया। अब चलिए यहाँ पर जो फाइनल रिमार्क्स हैं मैनेजमेंट के, उन्होंने क्या बोला है देखिए। I would like to conclude this meeting by start stating that our company Affle is stronger not just in terms of financial outcomes of this quarter, but fundamentally and strategically with a long-term view also we are much stronger, uh, stronger on our, on our product, platforms, people, balance sheet, cash position and all of it together including corporate governance. तो यहाँ पर दोस्तों हर पैरामीटर पे आपको Affle India एक बहुत ही शानदार कंपनी नजर आती है। तो इसलिए मैं आपको हमेशा दोस्तों इतना डिटेल में बताता हूँ ताकि आपके पास कन्विक्शन आए इस, इस बिजनेस मॉडल में इन्वेस्टेड रहने का। एंड देखिए ESG पैरामीटर्स पे भी दोस्तों they are you know they have adopted the ESG proactively and taken all the efforts that are necessary to be well governed company. तो ये है दोस्तों पूरा स्टेटमेंट, पूरे हाईलाइट्स इस मीटिंग के जो आपके सामने मैंने यहाँ पर रखे। आई होप दोस्तों अब आपको यहाँ पर कन्विक्शन आ गया होगा कि आगे ये फ्यूचर में कंपनी कैसे ग्रो कर सकती है, यहाँ से मैनेजमेंट कैसे अपने बिजनेस को आगे लेके जा सकता है। तो अब बातें हैं मेन पार्ट पे, क्या आपको यहाँ पर बाय करना चाहिए? डेफिनेटली दोस्तों यहाँ पर आपको अभी भी बाय करना चाहिए, क्योंकि अपने ऊपर इस तरह से आप देखें तो ये स्टॉक अभी भी आपको करीब करीब 25% करेक्शन पे मिल रहा है, जो कि दोस्तों काफ़ी अच्छी करेक्शन है। और अगले जब नंबर्स आएंगे क्वार्टर्स के तो आपको देखिएगा फिर से दोस्तों इनका ईपीएस बढ़ता हुआ देखने को मिलेगा और आपको फिर से पी इनका एडजस्ट होता हुआ देखने को मिलेगा, तो फिर से आपको एक और तेजी इनको देखने को मिलेगी। और अगर आप देखें तो 200 डे मूविंग एवरेज के दोस्तों ऊपर यहाँ पर क्लोजिंग ऑलरेडी ये दे रहा है, 50 डे मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोजिंग है, तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर दोस्तों ट्रेंड बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, पॉजिटिव है। एंड यहाँ पर अगर आप बाय करना चाहते हैं तो कर सकते हैं दोस्तों। मुझे लगता है कि आपको एक बहुत ही शानदार तेजी आपको नियर टर्म में इसमें देखने को मिलने वाली है और अपने ऑल टाइम हाई तक जाता हुआ देखने को मिलेगा। तो आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगा होगा Affle India के रिगार्डिंग। अगर वीडियो पसंद आए दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी प्रकार के बेहतरीन इन्फॉर्मेशन के लिए, कंटेंट के लिए मिलते हैं दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.